खंड के मौसम में प्रेग्रिंसी के दौरान गर्वती महिला को गरम पानी से नहाना चाहिए या नहीं अगर आपके मैं में भी इस से जोड़ी बहुत सारी कन्फ्यूजन है तो इस वीडियो को पूरा जरूर दिखें pumpkin क्योंकि इस वीडियो में आपको यह सारी कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूँ So hi friends, मैं हूँ इरुफान और आप देख रहे हैं सेहत रहत सबसे पहले मैं आपको बता दूँ गरवती महिला ठंड के मौसम में गरम पानी से नहा सकती है लेकिन जरू कि गरवती महिला को गरम पानी से नहाने के दौरान कुछ बातों का ध्यान रखना बेहत जरूरी है क्योंकि प्रेगनसी में कोई एक चूक भी गरवती महिला के लिए और गरमे शिशु के लिए बहुत ही खतरनाग हो सकता है इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखते रहें ताकि आप से भी कोई ऐसी गलती ना हो पाए प्रेगनसी के दोरान कभी भी बहुत ज़्यादा गरम पानी से गरवती महिला को नहीं नाने चाहिए क्योंकि इससे उन्हें बहुत सारे खतरनाग नुकसान हो सकते हैं कुछ बड़े घर के लोग, कुछ रोयल फैमिली नहाने के लिए अलग-अलग तरीकों का इस्तमाल करते हैं जैसे कि जैकोजी, साउना, होट अब्स या स्टीम रूम का इस्तमाल नहाने के लिए करते हैं लेकिन according to medical science, pregnancy के दोरान कभी भी भूल कर इन सारे मेथट्स का इस्तमाल नहीं कनी चाहिए क्योंकि इससे गरभती महिला को बहुत सारे खतरनाग नुकसान हो सकते हैं क्योंकि इन सारे तरीकों से नहाने पर गरभती महिला का body overheat होना शुरू हो जाता है जिससे pregnant woman को dehydration हो जाती है और body का blood pressure low हो जाता है जिससे body में oxygen की कमी होने लगती है और शिशू को nutrients नहीं मिलती है और ultimately गरभती महिला का miscarriage हो जाता है इसके साथ ही गरभती महिला को dizziness और weakness भी होने लगती है और अगर गरभती महिला का first trimester चल रहा है यानि कि पहली तिमाही गरभती महिला का चल रहा है और इस तورान वो बहुत ही गरम पानी से नहा लेती है तो इसे गरभ में सिशू को birth defects भी हो जाता है यानि कि बच्चे का आँख खराब हो सकता है बच्चे का हाथ खराब हो सकता है या पैर खराब हो सकता है या बच्चे को कोई भी physical damage हो सकती है तो ये सारे कुछ ऐसे खतरनाक नुकसान थे जो बहुत ही गरम पानी से नहाने पर गरवती महिला को हो सकती है तो फिंट्स अब हम जानते हैं उन सारी बातों को कि जो गरवती महिला को नहाने के दौरान ठंड के मौसम में ध्यान रखना चाहिए ठंड के मौसम में गरवती महिला को गरम पानी से नहातने के दौरान सिर्फ और सिर्फ दो बातों का ध्यान रखना बहुत ज़री है सबसे पहले गरम पानी का temperature जी हाँ फ्रेट्स प्रेट्स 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 issue के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है इसके साथ इस बात कभी ध्यान रखना है कि प्रेग्निट वोमेन को गरम पानी में 10 ख पंद्रा निट मीनट से जादा बिलकुल भी नहीं नहाना है क्योंकि 15 मिट से ज़्यादा नहाने पर pregnant woman का पूरा body overheat होनी शुरू हो जाएगी और नुकसान होने शुरू हो जाएगे अगर इस 38 degree Celsius के गरम पानी से गरपती महिला नहाती है तो उन्हें बहुत सारे benefits भी होंगे उन्हें नुकसान नहीं होगी जैसे कि उनका muscle relaxation होगा और उनके body के muscle cramps में भी मदद मिलेगी उनके body में pain भी नहीं होगी इसके साथ ही उनके body में pre-mature contraction भी नहीं होगी कुछ मेलाओं का pre-mature contraction के वज़े से समय से पहले ही उनके delivery हो जाती है लेकिन हलके गरम पानी से नहाने पर गरवती मेला का ये risk कम हो जाता है इसके साथ ही गरवती मेला अगर इस normal temperature के पानी से नहाती है तो उन्हें और भी बहुत सारे benefits होते हैं जैसे की कुछ गरवती मेलाओं को pregnancy के दरह उनके पैरों में सूजन भी हो जाती है लेकिन अगर वो थंड के मौसम में हलके गरम पानी से नहाती है तो उनके पैरों के सूजन भी ठीक हो जाती है अब कुछ महिलाएं ये सोचती है कि ठंड के मौसम में गरम पानी से नहाने पर गरम पानी उनके गर्ब में इंडर कर जाएगा, गर्ब में चला जाएगा और शिचु को इससे बहुत ज़्यादा नुकसान होंगे लेकिन फिट्स मैं आपको बता दूँ ऐसा कुछ भी नहीं होता है, आपका शिचु गर्ब में एक अम्नियॉटिक सैक से, एक अम्नियॉटिक थैली से पूरी तरह से सेफ होता है और आपके गर्ब में कभी भी ये गर्म पानी नहीं जाती है और आपके बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा पाती है तो इसलिए आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि गर्म पानी आपके गर्ब में चला जाएगा और आपके बच्चे को नुकसान होगा ऐसा कुछ भी नहीं होता है फिर्टस आई होप कि आपके मन से मैंने ये सारी confusion ये सारी question clear कर दिया होगी और आपके लिए ये वीडियो बहुत ही खास भी रही होगी तो फिर्टस वीडियो के नीचे एक like बटन होगा इस वीडियो को like करे और हाँ इसे अपने दोस्तों के सारी what's up पर जरूर शेयर करे हो सकते है कि ये वीडियो किसी के लिए बहुत ही खास हो जाए और अगर आपके मन में अभी भी कोई question है इस वीडियो से related तो मुझे अपनी चीक comment कर सकते है आपको जरूर रप्राई करूंगा और इसी तरह के helpful और trusted topic के लिए हमारे सिहत राज चनल को जरूर सुस्क्राइब कर ले तो फिट्स मिलतो हम आप सब्सक्राइब होए तब तक के लिए बाबाए टेक कियर और गुडबाए